हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Suresh Kumar Sharma एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका अपने इस चैनल पर। आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं कि हम किस तरीके से अपने cpu को अपने घर में लगे हुए नॉर्मल led tv के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पर है बत्तीस इंच का एक नॉर्मल led tv और हमारे पास है एक cpu, एक माउस और एक कीबोर्ड। अब हम अपने घर में लगे हुए इस बत्तीस इंच के led TV को ही अपना computer का monitor बनाने वाले हैं। लेकिन समस्या यहाँ पर यह है कि हमारा जो cpu है उस cpu के अंदर vga port है, इसमें कोई भी hdmi port नहीं है। और दूसरी तरफ हमारा जो led TV है बत्तीस इंच का, इसके अंदर vga port नहीं है, इसके अंदर hdmi port है। तो ये एक समस्या है जिसके कारण हम किसी भी केबल को लगाकर अपने led TV को अपने cpu के साथ में कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे टीवी में HDMI port है और हमारे cpu के अंदर vga port है। अब हम इस cpu को अपने नॉर्मल led TV के साथ में किस तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं। तो अपने cpu को अपने led TV के साथ कनेक्ट करने के लिए, क्योंकि led TV में HDMI port है और cpu में vga port है, तो हमें एक ज़रूरत होगी एक adapter की। ये adapter आपको साढ़े तीन सौ से चार सौ रुपये की रेंज में अमेजोन पर आसानी से मिल जाता है। इसका लिंक हमने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इस adapter का लिंक मिल जाएगा, जो कि आपको साढ़े तीन सौ से चार सौ रुपये में अमेजोन पर मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक कर कर आप इसे डायरेक्ट अमेजोन से परचेस कर सकते हैं। अब हमें अपने cpu को अपने led TV के साथ में कनेक्ट करने के लिए ज़रूरत होगी एक केबल की, जो कि केबल इस adapter के अंदर लगेगा और ये केबल होगा vga to vga cable. इस केबल का लिंक भी आपको हमारे इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिस लिंक पर क्लिक कर कर आप इसे भी सौ से डेढ़ सौ रुपये की रेंज में खरीद सकते हैं। तो ये जो vga to vga cable है, ये लगेगा हमारे cpu में और इस adapter में। और दूसरी जो चीज़ की हमें तीसरी चीज़ की ज़रूरत होगी वो होगा HDMI to HDMI cable. इस केबल का लिंक भी आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो भी आप सौ रुपये से लेकर डेढ़ सौ रुपये की रेंज में अमेजोन से परचेस कर सकते हैं। इस HDMI cable को हम अपने adapter में लगाएंगे और दूसरी तरफ हम अपने led TV के अंदर लगाएंगे। और साउंड के लिए हमें ज़रूरत होगी एक Aux Cable की। इस केबल का लिंक भी आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसे भी आप पचास रुपये से लेकर सौ रुपये तक में खरीद सकते हैं। तो साउंड के लिए हो गया हमारे पास एक Aux Cable three point five M M का और एक V G A to V G A cable, दूसरा एक V G A to H D M I adapter एक सौ अस्सी पी वाला और तीसरा H D M I to H D M I cable. ये चार चीज़ों की आपको ज़रूरत होगी। ये चारों चीज़ें मिलाकर आपको पाँच सौ से छः सौ रुपये की रेंज में अमेजोन पर मिल जाएंगी। अब हमें सबसे पहले अपने cpu के vga port में इस vga to vga cable को इंसर्ट करना होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर vga port है हमारे cpu के अंदर।
vga cable को लगाने के बाद थोड़ा सा आप प्रेस कर दें और उसके बाद इसके साथ में जो पेच दिए गए हैं किसी भी छोटे से पेचकस से इसे टाइट कर दें ताकि vga port के साथ में vga cable ठीक से कनेक्ट हो जाए। तो इसे आप किसी भी एक पेचकस के साथ में अच्छे से टाइट कर दीजिए, जिस तरीके से हम यहाँ पर कर रहे हैं। हमारे cpu में vga cable अच्छे से लग चुका है। इसकी जो दूसरी साइड है vga cable की, इसे हमें इंसर्ट करना होगा अपने vga to hdmi adapter के अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि vga to hdmi adapter के अंदर भी एक पोर्ट लगा हुआ है vga का, जिसमें हम इस केबल की दूसरी साइड को लगा देंगे। आप इसे ठीक से इसमें इंसर्ट कर दीजिए। अगर ये थोड़ा सा भी लूज रहता है तो कनेक्टिविटी में प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसे लगाने के बाद थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए और कोई भी पेचकस लेकर इसके भी दोनों साइड के पेच को अच्छे से टाइट कर दीजिए। अब vga to hdmi adapter में हमारा केबल अच्छे से लग चुका है। इसके बाद हमें ज़रूरत होगी अपने HDMI to HDMI cable की। HDMI cable की एक साइड की पिन को हमें vga to HDMI adapter के जो HDMI port है उसमें इंसर्ट कर देना है। आप देख सकते हैं कि इस तरीके से आप इसे लगा देंगे तो ये कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। एक साइड लगाया vga cable, दूसरी साइड लगाया HDMI cable. इस vga to HDMI adapter के साथ में आपको एक छोटा सा केबल मिलेगा, USB cable. इसका जो USB cable है इसे आपको चार्जिंग के लिए यूज करना होगा और इसकी जो दूसरी साइड की पिन है इस पिन को आपको vga to HDMI adapter के अंदर इंसर्ट करना होगा। तो इस पिन को यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसके लिए जगह बनी है, इसे आप सीधी साइड से इसमें लगा दीजिए। तो हमने इसे यहाँ से इसमें लगा दिया है। दूसरी साइड है इसमें USB, तो इस USB को आप चाहें तो इसे अपने led tv के अंदर लगा सकते हैं, किसी चार्जर के अंदर लगा सकते हैं, या फिर आपके cpu के अंदर ही USB port है उस पोर्ट के अंदर ही आप इसे लगा सकते हैं। तो हम भी इसे अपने cpu के USB port के अंदर लगाने वाले हैं। तो इस तरीके से आप इसकी USB की साइड को अपने cpu के USB port में इंसर्ट कर दीजिए। आप देख सकते हैं कि इसका सेटअप पूरी तरीके से लग चुका है। अब इस HDMI cable को हमें अपने led TV के HDMI port के अंदर लगाना होगा। हमारे इस 32 इंच के led TV के अंदर दो HDMI port हैं। एक HDMI port में हमारा टाटा स्काई का पिन लगा हुआ है जिसमें हमारा टाटा स्काई का केबल चलता है, और जो दूसरा एक्स्ट्रा वाला HDMI port है उसमें हम अपनी इस HDMI cable की पिन को इंसर्ट कर देंगे, ताकि एक में हमारा टाटा स्काई का केबल वर्क करेगा और दूसरे में हमारा LED TV as a monitor काम करेगा।
तो आप बिल्कुल ध्यान से अपने HDMI पोर्ट में इस HDMI cable की पिन को इंसर्ट कर दीजिए। आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर अपना HDMI cable का जो पिन है उसे लगा दिया है। आपको भी इसे ठीक से चेक कर लेना है कि अच्छे से अंदर तक फिट हुआ है या नहीं। तो हमारा केबल यहाँ पर अच्छे से लग चुका है। अब जो हमारा VGA to HDMI adapter का सेटअप है वो कंप्लीट हो चुका है। अब आप देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पर एक TV है, CPU है, एक कीबोर्ड है और एक माउस है। तो यहाँ से अब हम अपना CPU ऑन कर देते हैं। हमने इस टॉपिक पर पहले भी वीडियो बनाया था, उस वीडियो में बहुत सारे लोगों के कमेंट आए, बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन थे कि हमारे पास ये CPU है वो काम करेगा टीवी में कि नहीं, हमारे पास ये इस कंपनी का टीवी है, इतने इंच का टीवी है, वो काम करेगा कि नहीं। तो आपको यहाँ पर हम बता रहे हैं कि हमारे पास एक नॉर्मल बत्तीस इंच का led tv है, अगर आपके पास चालीस इंच का भी टीवी है, आपके पास कोई और भी साइज़ का टीवी है या फिर किसी भी कंपनी का टीवी है तो वो काम इसमें करेगा। अब आपको ज़रूरत होगी यहाँ पर आपके टीवी के रिमोट की। इस टीवी के रिमोट में आपको दिखाई देगा सोर्स का बटन। इस सोर्स के बटन को आपको प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद आपने जिस भी HDMI पोर्ट के अंदर HDMI cable को लगाया है उस HDMI के सेक्शन को आपको सिलेक्ट करना है। तो हमने यहाँ पर दो नंबर जो हमारा HDMI है उसमें हमने HDMI cable को लगाया है, तो सोर्स बटन से हम दो नंबर वाले HDMI को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हमारा यहाँ से CPU स्टार्ट हो चुका है। अब आप देख सकते हैं कि हमारा जो टीवी है वो एक monitor बन चुका है और हमारा जो विंडो सेवन हमारे CPU के अंदर डला हुआ है वो विंडो सेवन का यहाँ पर स्टार्टअप स्टार्ट हो गया है। आपको यहाँ पर यह भी बता दें कि अगर आपके पास CPU में 512 MB की रैम है, दो जीबी की रैम है, चार जीबी की रैम है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप इस adapter का इस्तेमाल कर कर अपने vga के cpu को अपने HDMI के टीवी के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पर टीवी हमारे CPU के साथ में पूरी तरीके से कनेक्ट हो चुका है। अब हम जो भी कुछ अपने यहाँ पर CPU के अंदर चलाएंगे तो वो monitor की तरह हमारे टीवी के ऊपर भी वर्क करेगा। इसी तरीके से आप भी अपने टीवी को अपने CPU के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। अब हमारे पास बहुत सारे पिछले वीडियो में भी कई सारे कमेंट आए कि हमारा साउंड काम नहीं करता है, तो आपको किसी भी तरीके का एक्स्ट्रा स्पीकर लगाने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। हम यहाँ से अपने इन स्पीकर को भी हटा देंगे। बस आपको ज़रूरत होगी एक Aux Cable की, जिसे आपको अलग से ख़रीदना होगा। इस adapter के साथ में ये आपको नहीं मिलेगा। ये भी आपको पचास साठ रुपये की रेंज में मिल जाता है। इसे आप अपने CPU के ऑक्स वाले जैक में लगा दीजिए और उसके बाद इसकी दूसरी साइड की जो पिन है उस पिन को आप अपने vga to HDMI के adapter में लगा दीजिए।
पूरी तरीके से इसे लगाने के बाद एक बार आप चेक कर लीजिए। इसके बाद अब हम यहाँ पर आपको स्क्रीन पर एक साउंड चलाकर दिखा देते हैं, लेकिन सबसे पहले यहाँ पर रखे हुए दो एक्स्ट्रा स्पीकर जो हमारे हैं, इन स्पीकर को आपके सामने यहाँ से हम हटा देते हैं ताकि आपको ऐसा ना लगे कि इन स्पीकर्स में से आवाज़ आ रही है। तो आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ से अपने इन स्पीकर्स को भी हटा दिया है। अब हम यहाँ से अपना साउंड ऑन कर देंगे तो हमारा जो साउंड है वो टीवी पर चलने लगेगा। तो फ्रेंड, इस तरीके से आप इस VGA to HDMI adapter की मदद से अपने CPU को अपने टीवी के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं और अपने घर में लगे हुए बड़े स्क्रीन के led TV को एज ए monitor यूज कर सकते हैं। हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कि आप किस तरीके से अपने monitor को और अपने घर में लगे हुए बड़े led TV को एक ही cpu के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं, जबकि आपके monitor के अंदर भी vga port होगा, आपके cpu के अंदर भी vga port है, लेकिन आपके टीवी के अंदर HDMI port है। तो आप किस तरीके से एक छोटी सी केबल से अपने CPU से अपने monitor को और led TV को एक साथ चला सकते हैं, उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हमारा नेक्स्ट वीडियो इसी टॉपिक पर होगा। I hope friend ये वीडियो आपके लिए जरूर हेल्पफुल रहा होगा। यदि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो नीचे लाल वाले सब्सक्राइब के बटन को करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने सब्सक्राइब किया हुआ तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं आपसे ऐसी किसी बेहतरीन जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।